साथियों, आप सभी इस बात के साच्ची है कि जब हमारे देश की सकसम सेना आतं को कुचलने में जुटी है, सीमा के बीतर हो या सीमा पार आतं के ठिकानों पार प्रहार करने में लगी है। ऐसे समय में देश के भीतर ही कुछ लोग क्या क्या कर रहे हैं। देश की आवाज को हमारी सेना के होसलों को बुद्रन करने के बजाए। वो ऐसी बाते कर रहे हैं जिससे दुश्मनों के चेहरे खिल रहे हैं। पाकिस्तान में टीवी पर उनकी बाते उनकी तस्वीरे दिखा दिखा कर पाकिस्तान में तालिया बज रही है। साथियों जब आतंकी फैक्टरी चलाने वारों के खिलाब एक सूर से एक स्वर से बात करने की जरुवत थी। तब दिल्ली में 21 पार्टिया मिल करके केंद्र की एंडिये सरकार के खिलाब निंदा प्रस्ताव पारित करने के लिए इकत्ती हुई थी। बिहार का देश का कोई भी सकारत पर सोच वाला व्यक्ति उनके उस कृप्ते को कभी भी माप नहीं करेगा। करेगा क्या? माप करेगा क्या? क्या ऐसे समाए पाकिस्तान खुज हो ऐसी फासा बोलनी चाहिए क्या? क्या पाकिस्तान में तालिया बजए ऐसा पाम यहां करना चाहिए क्या? क्या यह सोभा देता है क्या? अब इनी दलों के देता हमारे बीर जवानों ने जो पराक्रम दिखाया उस पर संदे कर रहे जैसे उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक का समुद मांगा जा रहा था अब वो आतंकी ठिकानों को हवाई हमले में खप्पची जाने का भी समुद मांग ले लगे हैं साथियों मैं कॉंग्रेस और उसके सयोगी दलों से जानना चाहता हूं कि आखिर वो क्यों हमारे वीर जवानों का मनोबल तोड़ने में लगे है आखिर क्यों कॉंग्रेस के नेता उसके सयोगी दलों के नेता ऐसे बयान दे रहे हैं जिससे देश के विरोधियों को फाइदा हो रहा है साथियों केंडर की एंडिये सरकार ने देश को नई निती और नई रिती दी है कॉंग्रेस और उसके सयोगी दलों का देश की सुरच्छा को लेकर जो रवया था वो देश देख चुका है अम नया हिंदुस्तान नई निती और नई निती के साथ आगे बढ़ रहा है अब भारत अपने वीर जवानों के बनुदान पर चूप नहीं बैठता चून चून करके हिसाब लेता है अब भारत चून करके हिसाब लेकर